इस्राइल हमास युद्ध की वज़े से अब पुरा मिडिलीस्ट जुन की आग से धधक रहा है और ऐसा लग रहा है कि अब ये युद्ध समूचे मिडिलीस्ट को अपनी चपेट में लेगा क्योंकि पहले गाजा में इस्राइली से ना हमास से लड़ रही थी वहीं दूसरी तरफ उत्री इस्राइल पर हिजबुल्ला केहर बरपा रहा है और हिजबुल्ला को सबक सिखाने के लिए इस्राइल अब लिबनान पर आक्रमण कर सकता है लेकिन इरान पहले ही कह चुका है कि वो हिजबुल्ला के साथ खड़ा है वहीं यमन का हूती भी हिजबुल्ला के साथ कंदे से कंदा मिला कर खड़ा है और इस लिस्ट में इराक और सीरिया के प्रतिरोधी संगटनों का नाम पहले ही जुड़ा है और ये सभी मिलकर इस्राइल से कह रहे हैं कि अगर उसने हिजबुला पर हमला किया तो वो इस्राइल का नाम और निशान मिटा देंगे लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि मिडिल इस्ट की हालात एक ज्वाला मुखी में तब्दील हो चुके हैं जो कभी भी फट सकता है और अगर युद्ध का ये ज्वाला मुखी फटा तो कहीं दुनिया में तीसरे विश्व युद्ध की शुरुवात न हो जाए वो इसलिए क्योंकि अब तुर्की भी हिजबुला के समर्थन में आ गया है तुर्की के राश्रपती तैयप एर्दगन ने आरोप लगाया कि पश्चिमी देश इसराइल को खोली शेह दे रहे हैं उसे लिबनान पर हमला करने का समर्थन दे रहे हैं एर्दगन का कहना है कि इसराइल की आखे अब लिबनान के उपर है हम देख रहे हैं कि पर्दे के पीछे से पश्चिमी शक्तियां इस्राइल की पीट थप थप आ रहे हैं और यहां तक कि उनका समर्थन भी कर रहे हैं वहीं तुर्की के विदेश मंत्री हकान फिदान ने साइपरस देश को चेताबनी देते हुए कहा कि वो इस्राइल को अपनी जमीन का इस्तमाल लिबनान पर हमला करने के लिए ना करने दे और अगर ऐसा होता है तो साइपरस को इसके परिणाम भूबत में पड़ेंगे इसको लेकर तुर्की के विदेश मंत्री फिदान ने हैबर तुर्क न्यूस चैनल को दिये इंटरव्यू में कहा हम लगातार खूफिया रिपोर्ट्स देख रहे हैं जिसमें कुछ देश ग्रीक साइपरोड प्रशासन का इस्तमाल कर रहे है जो साइपरस का दक्षिणी ब इससे पहले भी तुर्की के राश्रपती तैयब अर्दोगान ने नितन्याहू पर खुले मंच से हमला बोला है यहां तक कि उन्होंने हमास की पॉलिटिकल ब्यूरो के मुखिया इसमाईल हानिये से भी इस्तांबूल में मुलाकात की थी और इस मुलाकात के बाद उन्होंन झाल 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 झाल